नमस्कार। आज हम लोग Personal hygiene के बारे में बात करेंगे। Personal hygiene बहुत ज़रूरी है, जिसको मैक्सिमम लोग नेग्लेक्ट करते हैं। आप देखेंगे कि हमारा जो घर परिवार है उसमें ज़्यादातर फैमिलीज़ में एक ही साबुन का इस्तेमाल घर के सभी मेंबर्स कर रहे हैं, या एक ही तौलिया दो तौलिया है उसको सब लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। आज के स्टडी में देखा गया है, मेडिकल साइंस के स्टडी में, कि जिस फैमिली में ऐसा हो रहा है उसमें viral infection, bacterial infection, fungal infection का प्रकोप बढ़ गया है। जो साबुन हम लोग इस्तेमाल करते हैं, घर के सभी लोग, बच्चे भी इस्तेमाल कर रहे हैं, युवा भी इस्तेमाल कर रहे हैं, बुज़ुर्ग लोग भी इस्तेमाल कर रहे हैं। तो इस्तेमाल करने के बाद क्या होता है कि जो हमारे शरीर पे बैक्टीरिया है, जो fungus है, वो साबुन पे चला जाता है और जब दूसरा व्यक्ति उस साबुन से नहाएगा या हाथ धोएगा तो वो Bacteria fungus उस दूसरे आदमी से आप पे आ जाएगा, तो ये इन्फेक्शन को स्प्रेड करता है। इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि सभी लोग साबुन अलग-अलग अपना इस्तेमाल करें, हैंड वॉश के लिए अलग रखें, नहाने के लिए अलग रखें, बच्चों के लिए भी अलग रखें। दूसरी चीज़ है कि आपको हर इंडिविजुअल को, हर एक प्रत्येक व्यक्ति को दो तौलिया रखनी चाहिए। एक छोटी तौलिया रखें, एक बड़ी तौलिया रखें। छोटी तौलिया जो है वो आप अपने बॉडी फोल्ड्स को, जो आर्मपिट हो गया, प्यूबिक एरिया हो गया, ग्रोइंस एरिया, ये सब एरिया में छोटा छोटा वाला तौलिया से आप उसको साफ़ करें, क्योंकि इस गर्मी के मौसम में जो अभी बरसात आई है इसमें ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा रहती है, नमी ज़्यादा होने के कारण पसीना ज़्यादा आते हैं। ज़्यादा पसीना लंबे समय तक बॉडी पार्ट्स पे रहना ये स्किन के लिए सही नहीं है। कई तरह के fungus के ग्रोथ का काम करते हैं। तो छोटा तौलिया ज़रूर रखें और इन सब एरिया को नहाने के बाद अच्छे से साफ़ करें, बड़ा तौलिया रखें। और घर के प्रत्येक सदस्य के लिए अलग-अलग तौलिया होनी चाहिए, क्योंकि यही तौलिया, यही साबुन है जो एक व्यक्ति से इन्फेक्शन को दूसरे व्यक्ति में स्प्रेड करता है। इसलिए Personal hygiene का बिल्कुल ख्याल रखें और जो भी बात मैंने आपको समझाने की कोशिश की है इसको आप रोज़मर्रा की ज़िंदगी में फॉलो करें। धन्यवाद।